हलो फ्रेंड्स वेल्कम टो जीनियास किचेन आज हम बनाएंगे आप सबके लिए एक बहुत ही यम्मी बहुत ही डिलिसियस रेसिपी जिसको बच्चे तो बच्चे बड़े भी बहुत पसंद करते हैं जिसका नाम है चिकेन लॉलिपॉप यह चिकेन लॉलिपॉप एक इंडो चाइनिज डिस है जिसको हम ज्यादा तर बाहर बहुत खाते हैं रस्ट्रेंट बगेरा में बहुत ही मिलता है यह लेकिन आज हम इसको ट्राइ करेंगे बनाएंगे देखते हैं इसका रेसिपी इससे पहले आप अगर मेरे चैनल में नए ह तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए चिकेन लॉलिपॉप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चिकेन लॉलिपॉप पीसेस लिया है दस पीसेस लिया है मैंने इस चिकेन लॉलिपॉप में पहले हम डाल देंगे यह जेंजर गालिक पेस्ट वान टेबल स्पून कस्मिरी रेट चिली पाउडर डाल देंगे वन टेबल स्पून ये काली मिच का पाउडर डाल देंगे हम हाप टेबल स्पून कनफ्लोर डालेंगे हम तीन टेबल स्पून ये देखिए कनफ्लोर डाल दिया है मैंने अब हम इसमें डाल देंगे मेदा 1 टेबल स्पून अब हम इसमें स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे मैंने यहाँ पे 1 टेबल स्पून डाल दिया है और लास्ट में हम डालेंगे एक अंडा को फोड़ के अंडा डालने से हमारा जो चिकेन लॉली पॉप है यह बहुत ही सॉफ्ट बनेगा इस सारे चीजों को हम अच्छे से मिलाएंगे इसमें बिल्कुल भी पानी एड़ने करेंगे हम इसको अच्छे से मैंने मिला लिया है आपने नोटिस किया होगा इसमें ना ही कोई कलर है ना ही कोई अजीनो मोटो है इस देखिए डीफ राइ करने के लिए मैंने ओईल गरम कर लिया था इस गरम ओईल में हम एक एक करके सारे जो लॉलीपॉप है इसको डीफ राइ करेंगे यह देखिए एक एक करके मैंने सारे जो लॉलीपॉप है इसको मैंने तेल में डाल दिया है इसको हम चारों तरफ से अच्छे से डीफ राइ करेंगे ये जो तेल में छाक सा आ रहा है फ्रेंट्स ये अंडे के बज़े से आ रहा है so don't worry एक तरफ से हमारा चिकन लॉलिपॉप फ्राइड हो चुका है दूसरे तरफ भी इसको हम अच्छे से डिफ फ्राइ करेंगे देखे हमारा चिकन लॉलिपॉप फ्राइ हो चुका है हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरह से भी आप इसको सर्ब कर सकते हो लेकिन मैं इसके लिए एक सॉस बनाऊंगी सॉस बनाने के लिए पहले हम कडाई में थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है अब हम इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ लेसुन चॉप किया हुआ ग्रीन चिल्ली और थोड़ा सा चॉप किया हुआ प्याज ये तीन चीजों को हम हाई फ्लेम में थोड़ा सा फ्राइ करेंगे ये दिखें थोड़ा सा फ्राइ करने के बाद हम इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून रेट चिल्ली सॉस वन टेबल स्पून सीजों सॉस हाप टेबल स्पून ये डाक सोया सॉस वन टेबल स्पून टमाटो केचप इस सारे sauce को हम अच्छे से high flame में थोड़ा सा mix करेंगे अब हम इस sauce में डाल देंगे यह जो fry करके रखा है हमने lollipop pieces को यह दिखिए मैंने एक एक करके डाल दिया है सारे lollipop pieces को और इसको हम अच्छे से coat करेंगे चारो तरप से अच्छे से coat होना चाहिए यह दिखिए मैंने अच्छे से इसको coat कर लिया है इस सारे जो process है हम इसको high flame में करेंगे और इसमें हम कोई भी नमक आड़ नहीं करेंगे अभी दिखिए sauce में अल्रेड़ी नमक होता है अब last में हम डाल देंगे थोड़ा सा spring onion ग्यास को हम off करेंगे हमारा जो yummy सा chicken lollipop है यह अभी ready हो चुका है आप इसको गरम गरम सर्फ कर दीजिए आपको अगर यह recipe अच्छा लगा तो please मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए आप भी इसको घर में जरू ट्राइ करना कैसा लगा मुझे comment करके बताना thanks for watching बाई